क्या वाकई में बीजेपी में कोई संतुष्ट है? ऐसा लगता नहीं है। मगर जो कुछ देखा जा रहा है, समझा जा रहा है, एक बेचैनी है विधायकों और मंत्रियों में, इसलिए कि पिछले 25 सालों से एक करप्ट सिस्टम काम कर रहा था और इस करप्शन को खत्म करने की कोशिश की जा रही है। तो लोग कहने लगे हैं कोई काम ही नहीं हो रहा है। अरे गलत काम नहीं हो तो कोई काम नहीं हो रहा है। देखिए, भजन लाल सरकार को आप जो भी नंबर दें, इस सरकार में अभी तक अभी तक लेन देन की कोई खबर कहीं से नहीं आई है। अधिकारी भी ऐसे लगाए गए हैं। ऐसी बात नहीं है कि मंत्री और विधायक कोई ब्रह्मा जी अलग फॉर्मेट में भेजे हैं और वो लूटना नहीं चाहते हैं, चोरी करना नहीं चाहते हैं, क्योंकि खून तो मुंह लगा हुआ है कई वर्षों से। मगर सिस्टम इतना दुरुस्त करके रखा गया है, चाहे मुख्य सचिव है सुधांशु पंत या फिर नीचे के अधिकारी या फिर कोई तीसरी आंख देख रहा है दिल्ली में कि भजन लाल भी शायद ही सोचेंगे इस बारे में। और कहा जा रहा है कि लोकसभा चुनाव तक ये टेम्पो बीजेपी बनाकर रखना चाहती है और ये ही है वजह जिसके वजह से एक बेचैनी पैदा की जा सकती है विधायकों और मंत्रियों में कि साहब इसलिए बने थे क्या। सांस्कृतिक बदलाव, कल्चर चेंज करना इतना आसान नहीं होता है, तो क्या कोई इस सांस्कृतिक बदलाव का फायदा भी उठा सकता है? पता नहीं। वसुंधरा राजे बीजेपी के कार्यक्रम में इन दिनों आ नहीं रही हैं। हो सकता है कि तबीयत नासाज हो या फिर घर में कोई आ, किसी की तबीयत नासाज हो, लेकिन प्रधानमंत्री के कार्यक्रम में भी नहीं आई क्योंकि पहले से किसी कार्यक्रम में उन्हें जाना था। इसके बाद भी बीजेपी के तमाम जो मीटिंग हो रहे हैं लोकसभा चुनाव को लेकर, उससे दूरी बनाए हुए हैं। लिहाजा वो राजस्थान की दूरी राजनीति से कटी हुई है। कुछ लोग कह रहे हैं इस बार कोई उन्हें बेहतर सलाह दिया है कि आप चुप्पी साधे रखें और बेहतर समय का इंतजार करें। तो कहां पर बैठकर वो बेहतर समय का इंतजार कर रही हैं और बेहतर समय क्या हो सकता है पता नहीं, मगर वो शिवराज सिंह चौहान की तरह अपना छीछा लेदर नहीं करा रही हैं, घूम घूम कर अपने दिल की बातें नहीं कह रही हैं। वो आराम से हैं, जहां भी हैं, जैसे भी हैं, और निश्चित रूप से बड़ी नेता हैं, कद्दावर नेता हैं और बड़ी संख्या में उनके समर्थक विधायक भी हैं। अब देखिए, 115 का समर्थन है या 115 विधायक जीते हैं, उसमें से जो निर्दलीय जीते हैं उन्हें बीजेपी ने अभी आत्मसात नहीं किया है, उनकी निष्ठा संदिग्ध रहेगी अगर बीजेपी कमजोर हुई तो। तो अगर 20-22 विधायकों को लेकर भी बीजेपी से सौदेबाजी की जा सकती है, मगर वो कौन करेगा पता नहीं, इस बारे में कुछ भी नहीं कहा जा सकता है। मगर अशोक गहलोत ने जब ये बात कही तो मेरा दिमाग माथा ठनका, क्योंकि अशोक गहलोत कई बार वो बातें कह जाते हैं जो उनके जेहन में चल रहा होता है या फिर उनके संज्ञान में लाया जाता है या फिर उसके हिस्सा वो रहा करते हैं। ऐसी बात सही होगी पता नहीं, हो सकता है कि जैसी पिछली बार उन्होंने कहा था कहने के बाद कि वसुंधरा राजे नहीं होती तो मेरी सरकार गिर जाती, बाद में उन्होंने कहा कि नहीं नहीं ऐसी कोई बात ही नहीं थी, वो तो एक चर्चा थी और चर्चा के दौरान राजनीतिक बातें हमने कह देती तो कह देंगे कि नहीं नहीं ऐसी कोई बात नहीं थी, वो तो अनायास विपक्ष इस तरह की बातें करता है कि सरकार पता नहीं कब चली जाए, वैसे ही बोला था मैंने, इसे बात का बतंगड़ बना दिया गया और मीडिया के सिर पर माथे पर मढ़ देंगे, हम इसके लिए तैयार भी रहते हैं। मगर इस बात के मायने क्या हो सकते हैं, भजन लाल सरकार ने अभी विश्वास मत हासिल नहीं किया उसके पहले कहने का। कैसे कांग्रेस के सभी बड़े नेता चुनाव लड़ने से भाग रहे हैं। कांग्रेस पार्टी ने तय किया कि सभी लड़ें, सभी बड़े लड़ें, सभी कद्दावर लड़ें, मगर कद्दावर नेता कह रहे हैं कि एक बार मिट्टी पलीद कर दोगे तो अगले विधानसभा चुनाव के लिए मुश्किल होगी, इसलिए ये सबसे अच्छा समय है, ये सबसे अच्छा समय है कि नई लीडरशिप को पैदा किया जाए, नए लड़कों को, नई नेत्री और नेताओं को मौका दिया जाए संगठन से निकालकर। जैसे, जैसे मोर्चे पर रंगरूटों को पहले भेजा जाता है युद्ध के लिए, कर्नल साहब और जनरल साहब को पीछे रखा जाता है ताकि मोराल अप रहे। तो ये जंग हो गई है कांग्रेस के लिए और बड़े नेता चुनाव लड़ने से डर रहे हैं। वैसे आज अशोक गहलोत नहीं आए, मगर sachin pilot आए, चर्चा करेंगे उस पर। मगर आज बड़ी चर्चा जो रही भजन लाल सरकार की पहली कैबिनेट बैठक को लेकर। bhajanlal sharma ने गैलरी को प्ले करना सीख लिया है और धीरे-धीरे सीख भी लेंगे, मगर सबसे ज्यादा मजे तो kirodi lal meena ने लिए, दिखाएंगे। मगर देखिए bhajan lal sharma आरएएस परीक्षा की तिथि आगे बढ़ाने के लिए ये सारे लड़के संघर्ष कर रहे थे और bhajanlal sharma से उन्होंने आभार व्यक्त किया। मगर बाबा को देखिए, बाबा धरने पर बैठने का, धरने में जाने का, धरने वालों से मिलने का एक जुनून है। ऐसे लाखों मंत्री पद कुर्बान हैं अगर धरने पर बैठने को ना मिले तो। इस तरह से गाड़ी पर खड़े हैं और देखिए फ्लाइंग किस मार रहे हैं। बहुत बहुत कम लोगों ने देखा होगा, ये देखिए फ्लाइंग किस मारते हुए। डॉक्टर kirodi lal meena आज युवाओं के बीच घिरे रहे और फ्लाइंग किस मारते रहे। ये देखिए, ये तस्वीर मैं इसलिए दिखाना आपको चाह रहा था कि सीडब्ल्यूसी के मेंबर और कांग्रेस के महासचिव हैं। इनमें से सभी लोग पद में, पद में नीचे हैं, मगर ये व्यक्ति सबसे किनारे बैठा है, सबसे किनारे बैठा है। रंधा, सुखजिंदर सिंह रंधावा भी केवल प्रभारी हैं, महासचिव नहीं हैं। कायदे से राष्ट्रीय अध्यक्ष के बाद सबसे बड़ा पद महासचिव का होता है, मगर sachin pilot की ये सादगी है कि सबसे किनारे बैठे हुए हैं और ये लोग मंच पर बैठे हुए हैं। मुझे लग रहा है कि ये सारी बातें उन्हें भीड़ से अलग करती है, मगर भीड़ बहुत है और सारे मूर्धन्य नेता आज मिले, वहां बैठे हुए थे। रामलाल जाट, गोविंद मेघवाल, धर्मेंद्र राठौड़, महेश जोशी, सभी चर्चा कर रहे थे कि चुनाव कैसे जीता जाए। अब कुछ लोग तो नाम के लिए भी टिकट लेना चाहते हैं ताकि कद बड़ी हो जाए, मगर क्या कांग्रेस में वाकई कॉन्फिडेंस का संकट है, साहस का संकट है जो बड़े नेता चुनाव नहीं लड़ना चाहते हैं? राहुल गांधी अगर कहते हैं डरिए मत, तो केवल क्या भाषण तक सीमित है जो डर रहे हैं? क्या अशोक गहलोत, sachin pilot, गोविंद सिंह डोटासरा ये सारे चुनाव लड़ने के लिए तैयार हैं? अंदर ही अंदर बात कीजिए इनसे तो कह रहे हैं कि हमें चुनाव लड़ने की जरूरत नहीं है, नई पीढ़ी को मौका देना चाहिए, ठीक वैसे ही जैसे बीजेपी ने दिया है। मगर मैं बार-बार कहता हूं कि बीजेपी और कांग्रेस के कल्चर में फर्क है। फर्क इसलिए है कि कांग्रेस भीड़, जनता, मास बेस्ड पार्टी है। बड़े नेताओं को आगे आना चाहिए चुनाव लड़ने के लिए, तब जाकर संभावना बनेगी, वरना जिस तरह का माहौल है और जिस लेवल पर बीजेपी लड़ रही है बहुत मुश्किल है। वैसे बीजेपी के सारे नेता चाह रहे हैं क्या भजन लाल सभी 25 की 25 सीटें जीता लाएं, या फिर वहां भी कहानी अलग है। मगर कई बार देखिए मैं कहता हूं बीजेपी में नेता बहुत ज़्यादा नहीं बिगाड़ पाता है, क्योंकि कैडर बेस्ड पार्टी है और जनता अगर जुड़ी है कैडर के साथ तो नेता 150, 200, 300, 500 वोट से ज़्यादा उसकी मारक क्षमता नहीं होती है। बहुत लोगों ने कहा वसुंधरा राजे नाराज़ हैं, संकट खड़ा हो जाएगा, मगर फिर भी 115 सीट तो आ ही गई। इसलिए कहा जा रहा है कि नेता के चाहने न चाहने से बीजेपी में कोई बड़ा संकट नहीं आने वाला है और वो कठोर फैसला ले सकते हैं चंद्रशेखर संगठन महामंत्री की विदाई कराकर। यहां तो हारने के बाद भी सुखजिंदर सिंह रंधावा बैठे हैं रणनीति बनाने के लिए। ये फर्क है कांग्रेस और बीजेपी की संस्कृति में। जब तक फर्क नहीं मिटेगा तब तक संकट जारी रहेगा। वैसे sachin pilot कल से दो दिन के दौरे पर जा रहे हैं उदयपुर और प्रतापगढ़। निकलना चाहिए कांग्रेस के नेताओं को दौरे पर। गजेंद्र सिंह शक्तावत के यहां जा रहे हैं, पुराने साथी। प्रदेश अध्यक्ष के रूप में गोविंद सिंह डोटासरा लगातार मेहनत कर रहे हैं। कांग्रेस कोशिश कर रही है कि जिस तरह की हार मिली है उस हार के बाद हम खड़े हों, मगर संकट वही है, संकट वही है कि विश्वास बहाली का। आरपीएससी में जिस तरह का कामकाज चल रहा है, अगर कांग्रेस वाला दौर ही बीजेपी में जारी रहा तो संकट बड़ा होगा।